नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। इस वीडियो में हम एक काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक को कवर करेंगे जो आपके एग्जामिनेशन के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है environment andecology के पर्सपेक्टिव से, और वो है Green E-Clearance। इस वीडियो में हम देखेंगे Green E-Clearance क्या होती है, इससे रिलेटेड सारे इंपॉर्टेंट फैक्ट्स को कवर करेंगे और हम देखेंगे कि इसकी इंपॉर्टेंस क्या है environment के लिए, कम्युनिटी के लिए और एंटरप्रेन्योर्स, इंडस्ट्रियलिस्ट या बिजनेसमैन के लिए। तो सारी चीज़ों को विस्तार से कवर करने वाले हैं, आप इस वीडियो को अंत तक देखिएगा। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब अवश्य करिएगा। Politics, economy, GK Tricks, geography, science, environment and ecology की तमाम वीडियोस को देखने के लिए हमारी प्लेलिस्ट को जरूर चेक करिएगा। आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, हमारी प्लेलिस्ट और Currentaffairs की बाकी वीडियोस को देख के आपको काफ़ी हेल्प मिलने वाली है, इसलिए समय निकाल के हमारे चैनल को जरूर चेक करिएगा। चलिए शुरुआत करते हैं। देखिए Green E-Clearance क्या होती है। ये एक ऐसा कंसेप्ट है जहाँ पे जितने भी इंडस्ट्रियल प्रोजेक्ट्स होते हैं उनमें एनवायरमेंटल क्लियरेंस दी जाती है। एनवायरमेंटल क्लियरेंस इसलिए दी जाती है ताकि ये एश्योर किया जाए कि ये जो इंडस्ट्रियल प्रोजेक्ट लगने वाला है, इस इंडस्ट्रियल प्रोजेक्ट की वजह से हमारा जो environment है, जो पर्यावरण है, उसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी, उसमें पॉल्यूशन नहीं आएगा, या हमारे पर्यावरण environment के लिए ये जो इंडस्ट्रियल प्रोजेक्ट है ये किसी भी तौर से, किसी भी तरीके से घातक नहीं है। तो ये जो कंसेप्ट है एनवायरमेंटल क्लियरेंस देने का किसी भी इंडस्ट्रियल प्रोजेक्ट को, इसे हम कहते हैं Green E-Clearance। यहाँ पे ग्रीन ई इससे मतलब है environment और क्लियरेंस मतलब हमने क्लियरेंस दे दी, यानी हमने ये बता दिया, बोल दिया कि भैया ये जो प्रोजेक्ट है इससे हमारे environment को कोई नुकसान नहीं है, तो ये क्लियरेंस हमने दे दी। ये है कंसेप्ट Green E-Clearance का। Ministry of Environment and Forest ने यह मैंडेटरी किया है कि environment क्लियरेंस आपको लेनी ही पड़ेगी जब भी आपने कोई कंस्ट्रक्शन प्रोजेक्ट को शुरू करना है किसी ऐसे बिल्डअप एरिया में जहाँ पे जो टोटल एरिया है वो 20,000 मीटर स्क्वायर से ज़्यादा है। तो इससे ज़्यादा जो भी एरिया होगा वहाँ पे अगर कोई भी कंस्ट्रक्शन प्रोजेक्ट करना है तो उसके लिए एनवायरमेंटल क्लियरेंस लेना ये मैंडेटरी है Ministry of Environment and Forest के मुताबिक। अब देखिए Green E-Clearance EC projects क्या होते हैं। यहाँ पे वाइड रेंज ऑफ प्रोजेक्ट्स आते हैं, जैसे कि स्मॉल रेजिडेंशियल बिल्डिंग्स आ सकती हैं, कमर्शियल कम्प्लेक्सेस आ सकते हैं, या फिर लार्ज स्केल टाउनशिप्स भी आ सकती हैं। Green E-Clearance का जो प्रोजेक्ट है यहाँ पे online portal Green E-Clearance पे आपको मिलेगा इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स के लिए, यानी कि अगर आपने क्लियरेंस लेनी है तो आपको किसी मिनिस्ट्री या किसी डिपार्टमेंट में नहीं जाना पड़ेगा, आप ऑनलाइन पोर्टल के माध्यम से भी ई क्लियरेंस ले सकते हैं। फिर इस प्रोजेक्ट को इस प्रकार से ड्राफ्ट किया गया है, इस प्रकार से इंस्टीट्यूट किया गया है कि जो green clearance लेने का प्रोसेस है इसको जल्दी से जल्दी फास्टर किया जाए। यहाँ पे जो भी इंडस्ट्रियलिस्ट है, जो भी व्यक्ति green clearance लेना चाहता है उसके लिए काफ़ी ईजी हो जाए क्लियरेंस लेना। ये ज़्यादा प्रेडिक्टेबल है। यहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वो भी काफ़ी इंप्रूव होगा और यहाँ पे सस्टेनेबल डेवलपमेंट के ऊपर भी काम किया जाएगा जब Green E-Clearance मिलेगा। और इसके साथ साथ ये जो एंटरप्रेन्योर्स या इन्वेस्टर्स हैं इनका जो कॉन्फिडेंस है उसको भी बूस्ट करता है, क्योंकि यहाँ पे उनको ज़्यादा देर लटकना नहीं पड़ेगा। जो पूरा का पूरा प्रोसेस है green clearance का, पहली बात तो ऑनलाइन है, दूसरा काफ़ी फास्ट है, तो उन्हें ज़्यादा लटकना नहीं पड़ेगा। इसकी वजह से एंटरप्रेन्योर और इन्वेस्टर जो हैं इनमें काफ़ी कॉन्फिडेंस भी आएगा।
ये जो greenclearance का कंसेप्ट है इसको 1 जुलाई 2014 से ऑपरेशनल किया गया था और यहाँ पे रिस्पेक्टिव डिपार्टमेंट, जो भी रिस्पेक्टिव डिपार्टमेंट होगा, डिपेंड करता है कि आपका कौन सा प्रोजेक्ट है, उस प्रोजेक्ट के ऊपर डिपेंड करेगा कि आपने किस डिपार्टमेंट से environment क्लियरेंस लेनी है। तो किसी भी रिस्पेक्टिव डिपार्टमेंट से अप्रूवल के लिए जो कंपनी है जिसको अप्रूवल चाहिए उसे उनके वेबसाइट में जितने भी रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट्स हैं उनको अपलोड करना पड़ेगा। कंपनी अपनी एप्लीकेशन का जो स्टेटस है उसको भी चेक कर सकती है। यहाँ पे जो क्लियरेंस है इसको स्टिपुलेटेड टाइम पीरियड के अंदर ही अवॉर्ड कर दिया जाएगा, ज़्यादा लटकना नहीं पड़ेगा। कुछ नोटिफाइड इंडस्ट्रीज़ हैं जहाँ पे ई क्लियरेंस का सर्टिफिकेट लेना रिक्वायर्ड है, ज़रूरी है, जैसे कि सीमेंट है, केमिकल फर्टिलाइजर्स हैं, ऑयल एंड गैस है और पावर है। ये कुछ ऐसी इंडस्ट्रीज़ हैं जहाँ पर ई क्लियरेंस लेना बहुत ही ज़रूरी है। अब बात करते हैं कि ग्रीन E-CLEARANCE की इंपॉर्टेंस क्या है। देखिए, ह्यूमन बींग्स के पास जो भी है, what ever humans are getting, ये नेचर से ही लिया जा रहा है, डायरेक्टली या इनडायरेक्टली। या तो हम नेचर से डायरेक्टली ले रहे हैं या फिर नेचर की कुछ चीज़ों को लेके हम उनकी मॉडिफिकेशन कर रहे हैं और फिर वो इनडायरेक्टली ले रहे हैं। जैसे कि पेज है, अब पेज आप बोलोगे नेचर से नहीं लेंगे, लेकिन बनता तो पेड़ों से ही है ना भाई। तो पेज जो है वो इनडायरेक्टली हम नेचर से ले रहे हैं, लेकिन जो पेड़ है वो हम डायरेक्टली नेचर से ले रहे हैं। तो इस प्रकार से ह्यूमन बींग्स बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जो नेचर से लेता है डायरेक्टली और इनडायरेक्टली। इसलिए ये इंपॉर्टेंट है कि जो हमारे रिसोर्सेज हैं, नेचुरल रिसोर्सेज, उनको ऑप्टिमाइज़ किया जा सके without affecting the cumulative profit of the project, कि हमारा जो प्रोजेक्ट है वो भी पूरा हो जाए, उसका प्रॉफिट भी हमें मिले, लेकिन उसकी वजह से जो हमारे नेचुरल रिसोर्सेज हैं वो ख़त्म ही ना हो जाएं, उनको भी ऑप्टिमल यूज़ किया जाए। इसी को हम सस्टेनेबल डेवलपमेंट भी बोलते हैं। तो सस्टेनेबल डेवलपमेंट के लिए हमारे जो नेचुरल रिसोर्सेज हैं उनको ऑप्टिमाइज़ यूज़ करना काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि हम नेचर के ऊपर डिपेंडेंट हैं डायरेक्टली या इनडायरेक्टली। अब यहाँ पे एनर्जी प्राइजेज जो हैं वो काफ़ी इंक्रीज़ हो रहे हैं। इसके साथ साथ हमारी पूरी दुनिया में वाटर जो है, पानी, वो दिन प्रतिदिन कम होता जा रहा है। इसलिए यहाँ पे एक हेल्दी लिविंग और वर्किंग environment हमारे लिए काफ़ी ज़रूरी है और एनर्जी और वाटर की सिक्योरिटी भी काफ़ी ज़रूरी है हमारे फ्यूचर के लिए, प्रेजेंट के लिए भी, फ्यूचर के लिए भी। अब अगर हम ग्रीन E-CLEARANCE की इंपॉर्टेंस देखें कम्युनिटी लेवल पे, तो इससे लोकल एम्प्लॉयमेंट इंक्रीज़ होगी, इससे सेंस ऑफ कम्युनिटी इंक्रीज़ होगी और यहाँ पे जो लोकल, रीजनल और नेशनल कार्बन सेविंग की हम बात करते हैं उसमें भी काफ़ी असिस्टेंस मिलेगा, मदद मिलेगी। इसके माध्यम से हम अपने एयर क्वालिटी और रिन्यूएबल एनर्जी के जो टारगेट्स हैं उसको भी अचीव कर पाएंगे। और जो माइक्रो क्लाइमेट होता है, छोटे-छोटे पैचेज में जो क्लाइमेट है वहाँ पे हम उनका बेटर कंट्रोल कर पाएंगे, वहाँ पे जो पॉल्यूशन अगर है तो उसको हम कम कर पाएंगे। फिर जो हमारे लोकल इंफ्रास्ट्रक्चर है उसके ऊपर बर्डन भी काफ़ी कम होगा, रिड्यूस होगा। environment की बात करें तो ऑब्वियस सी बात है कि यहाँ पे जो रीजन की बायोडाइवर्सिटी है उसको रिटेन करने का और इन्हेंस करने का काम किया जाएगा, क्योंकि अगर ऐसा कोई भी प्रोजेक्ट है जो बायोडाइवर्सिटी के लिए ख़तरा है उसको क्लियरेंस मिलेगी ही नहीं, तो इससे जो रीजनल बायोडाइवर्सिटी है उसको भी रिटेन किया जाएगा, इन्हेंस किया जाएगा। फिर जो नेचुरल रिसोर्सेज है उनके कंजर्वेशन के ऊपर भी काम किया जाएगा, कार्बन एमिशन को डिक्रीज़ करने का काम किया जाएगा। तो ये सारी इंपॉर्टेंस हैं ग्रीन E-CLEARANCE की। तो ये था कंसेप्ट ग्रीन E-CLEARANCE का। यहाँ पे हमने देखा ये कंसेप्ट क्या है, कब से शुरू हुआ, कौन सी मिनिस्ट्री ने शुरू किया, और क्या importance है इसकी, कैसे ऑनलाइन पोर्टल के माध्यम से भी जो कंपनी है, जो इंडस्ट्री है, वो Green E-Clearance ले सकती है। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। पॉलिटिक्स इकोनॉमी, gk Geography, Science, environment and ecology की तमाम वीडियोस को देखने के लिए हमारी प्लेलिस्ट को जरूर चेक करिएगा। आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, हमारी प्लेलिस्ट को Currentaffairs की बाकी वीडियोस को देख के आपको काफ़ी हेल्प मिलने वाली है, इसलिए समय निकाल के हमारे चैनल को जरूर चेक करिएगा। GK Currentaffairs और GK Tricks के ऐसी वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन को जरूर दबा दीजिएगा ताकि किसी भी वीडियो की नोटिफिकेशन आपसे मिस ना हो। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।